नमस्कार, Apka Akhbar के रविवारी अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। देश में एक प्रधानमंत्री ऐसे हुए हैं जिनको इस बात का खतरा था, इस बात का डर था, बल्कि कहें कि सेना प्रमुख उनका तख्ता पलट सकते हैं। अब आपके लिए अंदाज़ा लगाना ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा, लेकिन फिर भी मैं थोड़ा समय देता हूं आपको अंदाज़ा लगाने का। उस मुद्दे पर आऊं उससे पहले देश में आज़ादी के बाद परिस्थिति क्या थी, सेना की, सैन्य तैयारी की और भारत में सैन्य नीति की, इसके बारे में थोड़ा बात करना ज़रूरी है। और ये जो तथ्य मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये लेखक शिव कुणाल वर्मा की किताब से लिया गया है। आज़ादी के बाद सवाल ये हुआ कि अब भारत की सेना की सैन्य नीति होनी चाहिए। उससे पहले ये बताना ज़रूरी है कि लेखक का मानना है और बहुत सारे विश्लेषकों का मानना है कि भारत की राजनीति में सिर्फ दो ऐसे नेता हुए जो सैन्य ताकत को, यानी आर्म पावर को एक स्टेट क्राफ्ट के टूल के तौर पर इस्तेमाल करना जानते थे और करने की समझ थी और करना चाहते भी थे। वो दो नेता थे, नेताजी सुभाष चंद्र बोस और दूसरे सरदार वल्लभ भाई पटेल। उन्नीस सौ उनतालीस के कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव के बाद गांधी जी ने नेताजी को हाशिए पर धकेल दिया। उसका किस्सा कई बार बता चुका हूँ। उन्होंने किस तरह से जीतने के बाद भी उनको काम नहीं करने दिया, आखिर में उनको हार कर जो है वो पार्टी छोड़ना पड़ा और अलग अपनी पार्टी फॉरवर्ड ब्लॉक के नाम से बनानी पड़ी। उनको हटाकर गांधी जी ने एक तरह से जवाहरलाल नेहरू को भारत का भावी प्रधानमंत्री बनने का रास्ता साफ कर दिया। और जो भी बची खुची कसर थी वो 1950 में सरदार पटेल के निधन के बाद वो भी खत्म हो गई। तो कोई देश में ऐसा नेता नहीं रह गया जो देश की रक्षा नीति के बारे में सोच सकता हो, जिसकी समझ हो ऐसी कि स्ट्रेटजिक रूप से हमें थ्रेट कहाँ से है, क्या थ्रेट परसेप्शन है, उसके लिए क्या तैयारी होनी चाहिए और उसके लिए सेना की क्या-क्या ज़रूरतें हैं और किस तरह से उसको इक्विप किया जाना चाहिए। इसके बारे में सोचने वाला कोई नहीं है। आप कहेंगे ये किस तरह की बात कर रहे हैं, देश आज़ाद हुआ था और कैसे ये नहीं सोचा जा सकता था। जवाहरलाल नेहरू की आप देश के जो प्रथम प्रधानमंत्री थे उनकी बात आप सुन लीजिए, प्रधानमंत्री बनने के बाद की नहीं, उससे पहले 1928 में उन्होंने कहा कि मुझे नहीं लगता कि भारत को किसी ओर से दुनिया में किसी भी तरफ से कोई सैन्य खतरा है।
इसलिए जो है भारत को सैन्य तैयारी की ज़रूरत नहीं है, ये आज़ादी से पहले जवाहरलाल नेहरू बोल रहे थे। और अपने इन शब्दों को एक तरह से वापस लेना पड़ा या कहें शर्मिंदा होना पड़े अगर वो हुए हों। जब उन्नीस सौ सैंतालीस अक्टूबर में उनको जम्मू कश्मीर में सेना भेजनी पड़ी, जम्मू कश्मीर को बचाने के लिए पूरा बचा भी नहीं पाए। तो आज़ादी से पहले तक भारतीय सेना जो थी वो ब्रिटेन के हितों का संरक्षण करती थी, उसकी देखभाल करती थी, उसके लिए काम करती थी। अब आज़ादी के बाद सेना का ओरिएंटेशन, सेना का प्रशिक्षण और उसकी सोच ऐसी होनी चाहिए थी जो भारत के प्रति संभावित खतरों से निपटने की तैयारी कर सके। लेकिन नेहरू का विश्वास जो है पंचशील में था, गुट निरपेक्षता में था, निशस्त्रीकरण यानी डिसआर्मामेंट में था। तो ये उनकी सोच थी सैन्य तैयारी के बारे में, देश के प्रति खतरों के बारे में। इससे आप एक हल्का सा अंदाज़ा लगा सकते हैं स्ट्रेटेजिक नीति के बारे में नेहरू की क्या समझ थी। मेरा मानना है कि आज़ादी के बाद जो नेता थे उनमें इसकी समझ सिर्फ सरदार पटेल में थी, और वो साबित करने के लिए केवल उनका एक पत्र जो दिसंबर 1950 में अपनी मौत से कुछ दिन पहले उन्होंने लिखा था चीन और तिब्बत के बारे में जवाहरलाल नेहरू को, उससे बड़ा साफ हो जाता है कि सरदार पटेल की दूरदृष्टि कितनी थी, किस तरह से वो स्ट्रेटेजिक मामलों में सोचते थे और किस तरह का उनका परसेप्शन था, उनका किस तरह का विजन था, किस तरह का उनका असेसमेंट था, ये सब आपको उस चिट्ठी से पता चल जाएगा। वो सोशल मीडिया पर अवेलेबल है, कोई ऐसा सीक्रेट डॉक्यूमेंट नहीं है, जिसमें उन्होंने तिब्बत के बारे में नेहरू की पॉलिसी की आलोचना की और कहा चीन में हमारा जो राजदूत है वो दरअसल चीनियों के साथ मिल गया है। और उसका उन्होंने उस जो केबल जो संदेश उस समय के राजदूत ने भेजे थे तो उन सबको कोट किया अपनी चिट्ठी में। और उन्होंने उसी समय जवाहरलाल नेहरू को चेतावनी दी थी कि चीन धोखा देगा। 1950 में चीन ने तिब्बत पर कब्जा कर लिया। उस समय भारत की स्थिति, सैन्य जो क्षमता थी ऐसी नहीं थी कि नेहरू जो है या कोई भी चाहता तो तिब्बत को बचाने के लिए चीन के खिलाफ युद्ध छेड़ सकता था या हमला कर सकता था। लेकिन भारत के पास अब सैन्य तैयारी के लिए कम से कम 10 साल का समय था। ये हाइंडसाइट में कहा जा रहा है क्योंकि उन्नीस सौ बासठ का युद्ध लड़ा हमने, तो 1950 से उन्नीस सौ बासठ यानी 10-11 साल का समय था हमें सैनिक तैयारी के लिए। तो सैनिक तैयारी के बारे में नेहरू का क्या सोचना था, इसको समझने के लिए एक घटना जानना जरूरी है। भारतीय सेना के पहले कमांडर इन चीफ थे सर रॉब लॉकहर्ट।
वो जवाहरलाल नेहरू के पास, यानी प्रधानमंत्री के पास एक दस्तावेज लेकर गए, एक ड्राफ्ट लेकर गए कि भारत की सैन्य नीति कैसी होनी चाहिए, डिफेंस पॉलिसी क्या होनी चाहिए। नेहरू का क्या जवाब था? रबिश, टोटल रबिश। और नेहरू ने कहा, वो सुनकर आज आपको हंसी आ सकती है, उस समय भी आई होगी जिन लोगों ने सुना होगा। उन्होंने कहा, हमें डिफेंस पॉलिसी की कोई ज़रूरत ही नहीं है, हम तो अहिंसा में विश्वास करने वाले हैं, हमारी नीति अहिंसा की है, मुझे भारत के लिए कोई सैन्य खतरा नज़र नहीं आता। ये भारत के पहले कमांडर इन चीफ से देश के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू कह रहे हैं और कह रहे हैं कि मेरा जहां तक सवाल है, आप चाहे तो सेना को खत्म कर सकते हैं, पुलिस जो है वही हमारी रक्षा के लिए पर्याप्त है। और ये जब 1950 में हुआ, तिब्बत पर कब्जा कर लिया चीन ने, उसके बाद जनरल करियप्पा जो सेना प्रमुख बने, उन्होंने जवाहरलाल नेहरू को, प्रधानमंत्री को चेतावनी दी थी कि हमारी सेना के पास चीन का मुकाबला करने की क्षमता नहीं है, उस तरह की तैयारी नहीं है। लेकिन जवाहरलाल नेहरू ने सेना की तैयारी के लिए कुछ नहीं किया, बल्कि सेना में जो ऑफिसर्स कैडर था उसको धीरे-धीरे घटाते गए। उसका नतीजा ये हुआ कि सेना के मामलों में ब्यूरोक्रेसी का दखल बढ़ता गया। सेना के बारे में फैसला ब्यूरोक्रेट लेने लगे, आईएएस अफसर लेने लगे, जिनको सेना की तैयारियों, ज़रूरतों और किस तरह के इक्विपमेंट की ज़रूरत है, किस तरह की टेक्नोलॉजी की ज़रूरत है, इसकी कोई जानकारी नहीं थी। जनरल थिमैया जब सेना अध्यक्ष बने तो सेना की तैयारियों को देखकर वो बहुत नाराज़ थे। तो जनरल थिमैया के पदभार संभालने से 20 दिन पहले जवाहरलाल नेहरू ने कैलाश नाथ काटजू को हटाकर वी के कृष्ण मेनन, जो उनके मित्र थे, उनको देश का रक्षा मंत्री बना दिया। अब यहाँ से कहानी शुरू होती है देश के सबसे योग्य सेनाध्यक्ष, और जब मैं योग्य कह रहा हूँ तो इस आधार पर कह रहा हूँ कि जनरल थिमैया अकेले ऐसे भारतीय सैनिक अधिकारी थे जिन्होंने वर्ल्ड वार टू में किसी फाइटिंग ब्रिगेड को कमांड किया था। उन्हें डिस्टिंग्विश्ड सर्विस ऑर्डर से सम्मानित किया गया था। और जम्मू कश्मीर में जब कबायलियों के भेष में पाकिस्तानी सेना घुसी, उस समय भी उनकी बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका थी। जनरल थिमैया के सेनाध्यक्ष बनने के बाद नेहरू और कृष्ण मेनन ने मिलकर उनको अपमानित करने का, उनके खिलाफ षड्यंत्र रचने के लिए जो कुछ हो सकता था सब कुछ किया।
दोनों के टकराव की शुरुआत हुई जवाहरलाल नेहरू के एक बयान से जो उन्होंने संसद में दिया। संसद में उन्होंने कहा कि हमने नेफा, जो आज अरुणाचल प्रदेश है, उस समय नेफा नाम था, नेफा की जिम्मेदारी, उसकी सुरक्षा सेना को सौंप दी है। अब ये इतना बड़ा गुफअप था फॉरेन पॉलिसी का कि जनरल थिमैया गुस्से से पागल हो रहे थे। उन्होंने कहा कि आपने इस बात को सार्वजनिक कर दिया, अब आपने चीन को बहाना दे दिया कि वो हमको एग्रेसर बताए, आक्रमणकारी बताए। सेना के हवाले है सुरक्षा नेफा की, ये बात सार्वजनिक करने की ज़रूरत नहीं थी। चीन जो नेफा से लगे, मतलब आज के अरुणाचल से लगी अपनी सीमा की ओर अपने सैनिक तैनात करता है, उनको बॉर्डर गार्ड के रूप में बताता है। वो ये नहीं कहता कि चीन की सेना यहाँ तैनात है। और जनरल थिमैया ने एक तरह से धमकी देते हुए नेहरू से कहा कि इसको दो हफ्ते के अंदर इसको ठीक कीजिए, जो आपने किया है उससे सेना के मनोबल पर असर पड़ेगा, सेना की तैयारी पर असर पड़ेगा, देश की सुरक्षा पर असर पड़ेगा। अब general Thimayya no nonsense man थे, सीधी सीधी बात कहना जानते थे, कुछ छिपाने वाले लोगों में नहीं थे। नेहरू जानते थे कि जनरल थिमैया को दबा नहीं सकते, और जनरल थिमैया ने जिस तरह से उनको धमकी दी थी, नेहरू डरे हुए थे। नेहरू के मन में डर था। वैसे सेना में इस तरह की कोई बात नहीं थी, देश में कहीं कोई बात नहीं थी, लेकिन नेहरू के मन में ये डर बैठ गया था कि जनरल थिमैया मुझे देश के सर्वमान्य नेता के पद से हटा सकते हैं, वो मेरी जगह ले सकते हैं। तो सार्वजनिक रूप से तो जनरल थिमैया की प्रशंसा करते थे, लेकिन उनको लगता था कि जनरल थिमैया उनको चैलेंज कर सकते हैं। उनकी जो स्थिति है अनडिस्प्यूटेड लीडर के रूप में देश में, उसको अगर कोई चैलेंज कर सकता है तो जनरल थिमैया कर सकते हैं। तो नेहरू ने जो संसद में बयान दिया था उस पर जनरल थिमैया का कहना था, नेहरू हैड कॉम्प्रोमाइज्ड आर्मी। उनका एतराज़ ये था कि आपने एक तो ये बात सार्वजनिक कर दी, चीन को एक हथियार दे दिया हमारे खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए इंटरनेशनल फोरम्स में, और दूसरा सेना को ये सौंपते हुए आपने सेना के संसाधन के लिए कुछ नहीं किया, उनको ज़्यादा हथियार देने के लिए, लॉजिस्टिक्स की दृष्टि से उनकी मदद करने के लिए सेना को कोई संसाधन नहीं दिए, और नेफा की जिम्मेदारी की बात आपने जो है सार्वजनिक कर दी। नेहरू और कृष्ण मेनन की बात हुई, दोनों के मन में ये डर था। ये शिव कुणाल वर्मा ने नहीं लिखा है, मैं कह रहा हूँ दोनों के मन में डर था, दोनों बड़े करीबी मित्र थे, सब कुछ शेयर करते थे। तो अब एक तरह से बिना कहे हुए तैयारी हुई जनरल थिमैया को कमज़ोर करने की।
तो कृष्ण मेनन ने सीधे बुलावा भेजा जनरल थिमैया को और बहुत बुरी तरह से पेश आए। उन्होंने कहा कि आपने कैसे सीधे प्राइम मिनिस्टर से बात कर ली, प्रॉपर चैनल के थ्रू क्यों नहीं गए, पहले आपको डिफेंस मिनिस्टर से बात करनी चाहिए थी। जनरल थिमैया का जो स्वभाव था मालूम था इन लोगों को, गुस्से में वहाँ से निकले और उन्होंने अपना इस्तीफा भेज दिया। अब आप देखिए कैसे खेल हुआ। जनरल थिमैया ने 31 अगस्त को अपना इस्तीफा भेजा। वो तीन मूर्ति पहुंचा 31 अगस्त को दोपहर में नेहरू जी ने उनको बुलवाया और कहा कि इस समय ऐसी परिस्थिति है देश की, तो राष्ट्रहित में आपको अपना इस्तीफा वापस लेना चाहिए। सीमा पर चीनी जो है समस्या पैदा कर रहे हैं, ऐसे में अगर सेना अध्यक्ष इस्तीफा दे देगा तो इसका बड़ा बुरा असर पड़ेगा। जनरल थिमैया इसके लिए तैयार हो गए। वो प्रधानमंत्री से मिलकर निकले और पीछे से उनके इस्तीफे की खबर लीक कर दी गई, लेकिन ये खबर लीक नहीं की गई कि उनका इस्तीफा प्रधानमंत्री ने नामंजूर कर दिया है। 2 सितंबर को, यानी तीसरे दिन, नेहरू ने संसद में कहा कि उन्होंने जनरल थिमैया को इस्तीफा वापस लेने के लिए मना लिया है और कहा कि कोई ऐसा गंभीर मुद्दा नहीं था, उनके इस्तीफे के पीछे ऐसा कोई कारण नहीं था, बहुत छोटा मुद्दा था, ये डिपार्टमेंटल डिफरेंसेस थे जिसकी वजह से किया। और उसके बाद आलोचना भी की जनरल थिमैया की कि ऐसे जो है संकट के समय वो अपने पद से इस्तीफा दे रहे हैं। जनरल थिमैया अपमान का घूंट पीकर रह गए। और इतना ही नहीं, जिस दिन इस्तीफा दिया उन्होंने 31 अगस्त को, खबर लीक की गई तो उस दिन देश भर के अखबारों की पहली खबर थी, लीड खबर बनी। संसद में उनका इस्तीफा नामंजूर कर दिया गया, उनको इस्तीफा वापस लेने के लिए मना लिया गया है, ये कहते हुए जवाहरलाल नेहरू ने कहा, अब आप देखिए उनके मन का डर बोलने लगा। उन्होंने कहा कि सिविलियन अथॉरिटी मिलिट्री अथॉरिटी से ऊपर है। ये कहने की उनको कोई ज़रूरत नहीं थी, कोई ऐसा मौका नहीं था, कोई ऐसी घटना नहीं हुई थी, लेकिन जनरल थिमैया का डर उनको सता रहा था। तो पूरे देश को वो संदेश देना चाहते थे कि सिविलियन अथॉरिटी मिलिट्री अथॉरिटी से ऊपर है। उसके बाद जनरल थिमैया को धीरे-धीरे प्रभावहीन करने की कोशिश शुरू हुई। बीएम कौल को आगे बढ़ाया जाने लगा अगले सेनाध्यक्ष के लिए। जवाहरलाल नेहरू, वीके कृष्ण मेनन, बीएम कौल, ये तीन लोग जिम्मेदार हैं उन्नीस सौ बासठ में भारत की चीन के हाथों बुरी तरह से हुई हार के लिए। और एक बात कहे बिना बात जो है पूरी नहीं होगी कि जनरल थिमैया के इस्तीफे में क्या लिखा था, ये आज तक, मैं कह रहा हूँ 2024 की बात कर रहा हूँ, एक सितंबर 2024 की, आज तक वो चिट्ठी सार्वजनिक नहीं हुई है। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो कितनी विस्फोटक चिट्ठी रही होगी। उसके बारे में झूठ या सही कुछ खबरें लीक की जाती रहीं सरकार की ओर से। तो जाहिर है सरकार की ओर से अगर मंशा होती उस चिट्ठी के कंटेंट्स बताने की तो चिट्ठी ही पूरी लीक कर दी जाती, जो कि कभी नहीं हुआ। और उसके बाद की किसी सरकार ने नहीं की। इसका मतलब देश की सुरक्षा से जुड़े बहुत महत्वपूर्ण मुद्दे उस चिट्ठी में उठाए गए थे। तो ये किया जवाहरलाल नेहरू ने देश के सबसे जांबाज और सबसे कुशल थल सेना अध्यक्ष के साथ। जनरल थिमैया और नेहरू और कृष्ण मेनन का जो विवाद है वो बहुत लंबे समय तक सुर्खियों में रहा। जनरल थिमैया डिसिप्लिन सोल्जर थे, अनुशासित सिपाही थे, अनुशासित अधिकारी थे, सेनाध्यक्ष थे, इसलिए उन्होंने अपनी ओर से कोई बात नहीं कही। अपनी चिट्ठी वो चाहते तो मीडिया में लीक कर सकते थे, उन्होंने ऐसा नहीं किया। वो चिट्ठी आज तक रहस्य बनी हुई है, लेकिन बात उस चिट्ठी तक की नहीं है। बात यह है कि किस तरह से जवाहरलाल नेहरू और वी के कृष्ण मेनन ने मिलकर भारतीय सेना को कमज़ोर किया, किस तरह से भारतीय सेना की ज़रूरतों की उपेक्षा की गई। हमारा जो बयालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर का इलाका चीन ने कब्जा कर लिया, वो केवल नेहरू और कृष्ण मेनन की गलतियों की वजह से, उनकी कमज़ोरियों की वजह से, उनकी अदूरदर्शिता की वजह से। नेहरू का वो दावा कहाँ गया कि हमें सेना की ज़रूरत नहीं है, हमारी सुरक्षा के लिए तो पुलिस ही काफ़ी है। ये सोच थी नेहरू की स्ट्रेटेजिक अफेयर्स के बारे में। इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि देश की सुरक्षा के लिए कितना बड़ा खतरा थे जवाहरलाल नेहरू। उन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन उनका ये जो पहलू है, ये सब जो है, उसको भी देखा जाना चाहिए, उसकी भी समीक्षा होनी चाहिए, उसकी भी चर्चा होनी चाहिए। आप ये नहीं कर सकते कि इतिहास के एक पक्ष को खूब उजागर करें और दूसरे पक्ष को छिपा कर रखें।
तो नेहरू की ये जो कमजोरियाँ थी, बल्कि मैं कहता हूँ अक्षमता थी, ख़ासतौर से स्ट्रेटजिक अफेयर्स के मामले में, विदेश नीति के बारे में। वो जीवन भर ज़्यादातर समय विदेश मंत्री रहे। उनको लगता था कि विदेश नीति के बारे में उनसे ज़्यादा जो है कांग्रेस पार्टी में कोई जानता नहीं है। लेकिन आप सरदार पटेल के पत्र पढ़ें तो आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि स्ट्रेटजिक अफेयर्स और फॉरेन पॉलिसी की जैसी समझ सरदार पटेल को थी, उसका रत्ती भर भी जवाहरलाल नेहरू को नहीं थी। वो स्वप्नजीवी थे, वो अपनी कल्पना की दुनिया में जीते थे। उनका हकीकत से, वास्तविकता से, ज़मीनी सच्चाई से कोई लेना देना नहीं था। जो व्यक्ति ये कह सकता हो आज़ादी के बाद कि हमें सेना की ज़रूरत ही नहीं है, डिफेंस पॉलिसी की ज़रूरत ही नहीं है, आप अंदाज़ा लगाइए कि उसकी सोच क्या रही होगी। और उनका डर, उनकी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स जो है उसको बताता है। देश में उस समय सबसे लोकप्रिय नेता थे वो। गांधी जी के बहुत प्रिय थे, गांधी जी ने ही उनको प्रधानमंत्री बनवाया। पहले नेताजी को काटा, फिर सरदार पटेल को रास्ते से हटाया और उनको प्रधानमंत्री बनवाया। लेकिन जवाहरलाल नेहरू का कैलिबर क्या था, ये घटनाएँ बताती हैं। उसमें किसी की ओपिनियन की राय की ज़रूरत नहीं है। अब धीरे धीरे जो इतिहास दबा दिया गया था, छिपा लिया गया था, वो सब सामने आ रहा है। तो इन नेताओं का असली चेहरा भी सामने आ रहा है। देश को समझना चाहिए कि देश की जो सैन्य शक्ति की कमजोरी है वो किन कारणों से है, किन लोगों की वजह से है, कौन इसके लिए जिम्मेदार थे। आप कल्पना कीजिए कि हमने अगर अपनी सैन्य तैयारी शुरू की होती, डिफेंस पॉलिसी उस समय बनाई होती, तो आज भारत कितना शक्तिशाली देश होता। लेकिन जो नहीं हुआ वो नहीं हुआ। अब जो हो रहा है उन गलतियों को सुधारने की कोशिश हो रही है, तो जाहिर है उसमें समय तो लगना ही है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।